राजनीती में नेताओं के बीच प्रतीस परदा एवं खीस्तान चलती रहती है। कॉंग्रिस नेता दामुदर जिंग्यादब ने ब्लोक अध्यक्ष की निउक्ती को होल्ड करने के लिए PCC को पत्र लिखा है। तो बहीं छेतरी विधायक ने इन निउक्ती में ब्लोक अध्यक्षों की सहमती लेना बत्राया है। दरसल सेवाधल विधानसवा छेतर के इंद विवाध सामने आ रहा है। इस मुद्दे पर शेतरी विधाय گंस्याम सींग ने अपनी बात रखते हुये कहा कि सेवणा विधानसवा छेतर में ब्लोक अध्यक्षों की निउक्ती सहमती विदाया के शेतर के उदियक्ष सामतीसंग की साथ के गया की 선생님 नरगण ब्लोग अध्यक्ष बी के जाटब लगबग 7-8 महिने से ब्लोग अध्यक्ष के रूप में कार्यबार संभालने में असमर्थता बता रहे थे और मुझसे इसे पर बदलाव के लिए अनुरोध भी किया था। वहीं इसी को लेकर सेवडा ब्लोग अध्यक्ष कुश्वा ने भी मुझसे चर्चा की थी और इसे पर बदलाव के लिए सहमती प्रदान की थी। कर कोई बिवात नहीं है। तो लंबे समय की उनकी रिक्ष्ट थी और जन्वेद सिंग जी सेवडा ब्लोग अध्यक्ष से भी उनकी सहमती ले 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 गी थी। आजी खुशी सहमती से वो तयार हो गए। और दोनों को जिला कोंग्रेस कमेटी में महात मौपाद जिया जारा है। कहीं कोई वेवात किस्तिते थी। अब ये तो कमला जी से पूछ ली जाओ। मैंने तो बताया इन दोनों की सहमती थी और मैंने सहमती ले थी। बही सेवडा विधान सवा छेत्र में कॉंग्रेस के दो बड़े दिगज नेता ब्लॉक कॉंग्रेस के अध्यक्षों की निक्ति को लेकर आपस में टकराते हुए दिखाई दी रहे हैं। ब्लॉक कॉंग्रिस अध्यक्षों की नियुक्ती में स्योडा से देविंद्र परिहार तो बहीं इंदरगड ब्लॉक से हरी मोहन गुर्जर के नाम सामने आ रहे हैं। बताया जा रहा है कि ब्लॉक अध्यक्ष पद पर इन दोनों नामों की अनुशन सा प्रदेश कॉंग्रिस कमेटी के लिए की गई है। जिस पर दामोदर सींग की तरफ से सहमती और असहमती का बिवाद गहराया हुआ है। आपको बता दे कि विधान सावा चेतर में चेतरी विधाय घंस्याम सींग एवं पर देश कॉंग्रिस कमेटी में दामोदर सींग यादब के बीच तकरार की बज़य स्योड़ा बिधान सावा चेतर की सीट बनी हुई है। कॉंग्रिस नेता दामोदर सिंग यादव काफी लंबे अर्षे से स्योडा छेतर से कॉंग्रिस के टिकेट को लेकर तैयारी कर रहे हैं। वही इस विधान सवाज छेतर में कुणर घंस्याम सिंग का भी प्रभाव होने के कारण टिकेट को लेकर खीशतान बनी रहती है। प्रदेश हाई कमान को चुनाव लड़ने का एलान करते हुए अपनी ताकत दिखाते रहते हैं तो बहीं स्योणा विधायक घंच्याम सींग भी समय समय पर छेत्री की जनता के लिए अपने कारी करम आयोजित कर सक्ति प्रदस्थन का भी ऐसास कराते रहते हैं अब देखना यह होगा कि बजय जो भी हो स्योणा वधान सवा छेत्र से आखिर कर टिकेट किसकी जूली में जाकर करता है दतिया से योडी ने उच के लिए विनोत कुश्वा की रिपोर्ट